आज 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 हम टॉपिक पढ़ते हैं कैल्कुलेशन आफ नंबर ऑफ इस्टीडियो आईसमर्स ठीक है बच्छों तो जैसे हमने जेमेंट्रिकल आईसमर्स को बच्छों कैल्कुलेट किया था उसे तरीक से यहाँ पर भी फॉर्मूले मिलेंगे आप हमें और हम कैल्कुलेट करेंगे नंबर ऑफ इस्टीडियो आईसमर्स को बच्छों केस वन देखते हैं केस वन फॉर अंसेमेट्रिकल कंपाउंड बच्छों कर कंपाउंड अंसेमेट्रिकल है तो टोटल नंबर ऑफ स्टीडियो आईसमर्स पुबे लेंगे बच्छों में तू पावर एन ठीक है बच्छों और एन क्या है नंबर ऑफ स्टीडियो सेंटर स्टीडियो साइट ठीक है यसी साइट जहाँ पर हम आईसमर्स ने देख सकते हैं वो स्टीडियो साइट हो गया बच्छों ठीक है बच्छों बात करें केस टू की केस क्या है वोर स्टीडिट्रिकल कंपॉंद्स शिबट्रिकल कंपॉंद के लिए बच्छों दो तरreका केस देखने के मिलेगा एन की वेलू इवेन हो और एन की वेलू क्या हो बच्चों ओड हो ठीक है बच्चों यहाँ पर लिखते हैं बच्चों स्टिरियो साइट आप्टिकेली एक्टिव कितने एसाइस मर्स होंगे जो आप्टिकेली एक्टिव होंगे मीजो पर बच्चों कमपाउन अगर सिमेट्रिकल होगा तो इसके मीजो फॉर्म भी बनेंगे बच्चों टोटल स्टिरियो आईसमर्स जिसको में बच्चों लिखते हैं टी एसाइट टोटल स्टिरियो आईसमर्स ठीके बच्चों अगर हम अंसिमेट्रिकल कमपाउन की बात करें तो बच्चों यहाँ पर मीजो नहीं मिलेगा कि जो भी मिलेंगे सभी के सभी आईसमर्स होंगे मीजो एक भी नहीं होंगे मीजो जीरो अगर कमपाउंड अंसिमेट्रिकल है बच्चों तो इसमें मीजो फॉर्म देखने को नहीं मिलेगा ठीक है अल आर अप्टिकली एक्टिव तो जितने भी स्टिडियो आईसमर्स मिलेंगे सभी के सभी के होंगे बच्चों अप्टिकली एक्टिव होंगे ठीक है तो यहाँ पर देख रहे हैं एन और है ठीक है तो एन और पर टोटल इस्टिडियो आईसमर्स मिलते हैं बच्चों टू पावर एन माइनस वन ठीक है मेजो फॉम की बात करें बच्चों तो मेजो फॉम मिलेंगे रफूं 2 पॉब्शो मिलेंगे रफून को बच्चों फॉमाइन हमनगाधन तो टोल मेंसमें मिजो घटा दे प snippet जाएंगे तो 2 पावर n-1 ये टोटल हो गया माइनस 2 पावर n-1 बाइ 2 ये हो जाएंगे बच्छो क्या optically active क्यों क्या है optically inactive रहते हैं और total ये है तो total में क्या है mezo plus optical active सबसामिल है ठीक है अब बच्छो देखिए दूसरा case देखते हैं n क्या है बच्छो even है तो n even पर बच्छो optically active मिलते हैं 2 पावर n-1 optically active जो isomers है और बच्छो meso compound मिलते है बच्छो हमें 2 पावर n by 2 minus 1 ठीक है अब टोटल की बात करें बच्छो तो टोटल में क्या है optically active plus meso दोनों ही होते हैं तो टोटल मिलेगा बच्छो हमें 2 पावर n-1 plus 2 पावर n by 2 minus 1 ठीक है बच्छो टोटल stereo isomers ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बच्छो अब हम एक्जामपल देखते हैं बच्छो एक्जामपल देखिए बच्छो इसको में देखिए बच्छो फर्स्ट एक्जामपल यह हमने पूंटो है निए तो n1 पर number of stereo isomers वो मिलेंगे बच्चो 2 power 1 2 power n के इसाब से बिलेगा 2 power 1 जो कि होंगे बच्चो कितने total 2 तो अगर हम बच्चो देख रहे हैं कि यहाँ पर एक कारेल सेंटर है और बच्चो कारेल सेंटर 1 है तो अगर आपने बच्चो सेंटर लगा नहीं सकते अगर आपने बच्चो सेंटर लगाया तो कारेटी नहीं रहेगी ठीक है तो n1 पर number of stereo isomers में फोर्मूला हमने यूज किया बच्चो वह 2 power n ठीक है अब इसके 2 isomers है वह दो है कौन से बच्चो यह देखिए तो गिवन एक कार कारेटी नहीं कि देखिए उन्य पिचल प्रिजेक्शन बना देते हैं यह बच्चो है और CH2 OH और H और OH यह बना कारेटी शिंटर पर और दूसरा अलेनिमेंट बच्चो हम लिख सकते हैं इस तरीके से निधों से मिर इमेज बना दीजिए CH2 OH और यह बच्चो ओएज और य बन गए और यह क्या है बच्छों इस बनते हैं मैं और मेरा इमेज जिसको भी नहीं से उमर कहते हैं एक बच्छों बात समझें आ गई तो एक काईरल सेंटर पर डू आइस मर बने डू आइस से हो सकते हैं R plus S बात समझ लें यह टू कौन सा है एक अगर R होगा तो दूसरा S होगा R और S जो है different isomers मान जाते हैं ठीक है बच्चों बात समझ गया अगर देखिए next ठीक है next example देखते हैं बच्चों example number two देखते हैं बच्चों देखिए example number two में बच्चों हमने लिया CHO CHOH CHOH और CH2OH ठीक है बच्चों अब बच्चों हम यहां पर बात करें देखिए इस्टीरियो साइट कायल से इंटर अगर देखें बच्चों N की value two है ठीक है ठीक है अब बच्चों देखिए N two पर अन्सिमेट्रिकल मॉलेक्यूल है बच्चों अन्सिमेट्रिकल मतलग यह ट्रेमिनल और ट्रेमिनल बच्चों कह सेम नहीं है तो तोटल स्टीरियो आईसोमर कहें या आप से पूछे टॉप्टल आउप्टिकल आईसोमर्स भी 4 है ठीक है क्योंकि यह जो साइट है कायल सेंटर है स्टीरियो बच्चों यहाँ पर हमें इसलिए लिखा है कि कुछ कैसे में डबल बॉन भी आ जाता है उसके लिए यही फॉर्मुला है डबल बॉन प्लस कायल सेंटर वगेरा हो तो हम इसी फॉर्मुली का ही इस्तेमाल करते हैं ठीक है अब तो इसमें देख रहें कि अगर ज तो होंगे कौन से एक बार हम बताया दते हैं और ठीक है यहाँ पर बनाकर देख लेते हैं कुछ इंपर्टन एक्जांपल में बना देगे हैं तो च्छो एच ओच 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 और और च्छो और च्छो ठीक है बच्छो तीदिखिए अगर प्लेन आप स्मेट्री नहीं अगर च्छो एक तो यह हैरा प्लेन आप स्मेट्री नहीं दिख रही है इसका अप्लेत बना सकते हैं ठेक है तो आप तो यह और एक इसका और बन गया दूसरा देखिए इस तरही के से लिखा बच्छों हमने CHO CH2OH और H OH और H और OH ठीक है हमने एक HOH की पोजिशन को हमने लेफ्ट राइट को चेंज कर दिया अब बच्छों ये भी Optically Active है ठीक है तो इसका Mirror Image बन जाएगा तो Mirror Image बनेगा बच्छों कुछ ऐसे तो OH, H और H, OH और CHO और CH2OH तो इस तरीके से बच्छों इसके मिले 1, 2, 3, 4 फोर आईसमर्स बन गए इसमें ठीक है बच्छों बात समझ गए अब बच्छों नेक्स केस देखते हैं केस नमबर 3 बच्छों नेक्स एक्जाम पर देखते हैं केस तो 2 ही है ठीक है बच्छों तो नेक्स एक्जाम्पल देखिए हमने लिखा बच्छों CS3, CHBR, CHBR और CS3 ठीक है अब बच्छों यहां पर देखें N की value तो 2 है अध्य यह कायल सिंटर है यह कायल सिंटर है तो 2 कायल सिंटर है लेकिन molecule कैसा है बच्छों symmetrical है तो N2 पर N2 पर even है तो optically active अगर आप देखें Optically active मिलेंगे बच्छों क्या हमें 2 power N-1 ठीक है तो 2 पावर 2-1 मिले बच्चो 2 तो पूछ लेता है कितने optically active isomers होंगे तो वह है 2 बच्चो मीजो की बात करें तो मीजो का formula है बच्चो 2 पावर n by 2-1 तो 2 पावर 2 by 2-1 2 पावर 1-1 2 पावर 0 2 पावर 0 एनी पावर 0 क्या होता है 1 ठीक है अब बात करें बच्चो total की बात करें total stereoisomers TSI ठीक है तो total क्या होता है optically active plus मीजो का sum तो optically active plus मीजो को मिला दें बच्चो तो 2 प्लस 1 मिला किया 3 ठीक है अगर आप formula से भी देखना चाहें तो वही जी जब हमने लगाई है बच्चो इस जगह पर 2 पावर n-1 ठीक है और 2 पावर n by 2-1 यह इन दोनों को sum कर दिया तो मिल गया बच्चो में 3 अब बच्चो इसमें 3 है कौन से उसको देखिए तो इसमें पूछ लेता है कितने optically active compound होंगे कितने optically inactive होंगे तो बच्चो देखिए इंपॉर्टेंट कैसे से उनको मैं सभी बना देता हूं रेक्शन्स में भी बच्चो इन ही कि हमें जुरूद पढ़ेगी एच बियार एच और बियार एच और बच्चो क्या है मीजो है ठीक है और मीजो वाला ही बच्चो क्या होता है optically inactive ठीक है तो मीजो फॉर्म इसका क्या बच्चो optically inactive अब देखिए cc3 cc3 और बच्चो एच बियार और बियार और बियार और एच बच्चो अब यह मीजो नहीं है यह optically active है यह क्या बच्चो optically active इसका mirror image बनाया है बच्चो उमने बियार एच एच और बियार cc3 cc3 यह भी बच्चो क्या है optically active ठीक है और यह दोनों ही बच्चो क्या है mirror image है mirror image है तो बच्चो क्या है inansiomers बच्चो अब इसी में हम थोड़ा सा चेंज करते हैं बच्चो फोर और लिखा है बच्चो हमने यहां पर c2 h5 लगा जेता हो में एक जिगे पर c2 h5 तो अब बच्चो n2 है symmetrical नहीं है अब बच्चो हो गया unsymmetrical तो इस case में जो formula लगेगा total stereo isomer जो की optical isomer ही है total stereo isomer जो की है क्या बच्चो optical optical isomers क्या मिलेगा बच्चो 2 power n मिलेगा 2 power 2 क्या हो जाएंगा बच्चो 4 और इसके में सभी के सभी क्यों symmetrical नहीं है तो all isomers are are optically active बच्चो सभी के सभी जो isomers हैं वो क्या होंगे optically active होंगे तो अब बच्चो यह जो मीजो बना है अब यह मीजो नहीं होगा क्योंकि एक बच्चो इसमें क्या है c2 h5 आ चुका है तो यह बनेगा साथ में इसका मेरा रिमेज भी बनेगा ठीक है बच्चो ठीक है यह बना इसका मेरा रिमेज बना और यह बनाया है तो इसका भी मेरा रिमेज बना दिया घीक है यह बी ऑप्टिकली अक्टिव यह बच्चो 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 बात समझ cinema बच्चो बच्चो इस तरीकें से हम एक्जाम्पल नमबर फाइव ठीक है और हमने लिखा है बच्छों तो इस केस में भी वही बात है अन्सिम्मेट्रिकल है टू काइरल सेंटर है और और आईसोमर सार अप्टिकर रियेक्टिव और सिर्फ चेंज क्या करना है यहां पर बच्छों आपको OH लगा देना है यह OH आ गया ठीक है तो इस तरीके से हम बच्छों उसको बना सकते हैं यह OH और यह OH आ गया ठीक है बच्छों सभी के सभी 4 आईसोमर्स जो बनने हैं वो सभी के सभी के हैं बच्छों आप्टिकली एक्टिव हैं ठीक है बच्छों अब बचो देखिए जिसे हमने इसमें सी अस्ति लगा दिया तो नेक्स एक्जाम्पल है बचो यह एक्जाम्पल नूमबर 6 अब आप इसको देखिए बचो तो क्या अभी भी मॉलेकुल सिमेट्रिकल है तब ट्रमिनल तो सेम है लेकिन आप इसको अगर बीच से देखते हैं तो मॉलेकुल यह सिमेट्रिकल नहीं है एक तरफ वह अच्छ है एक तरफ क्या है बच्छो भी आर लगा हुआ है ठीक है तो एन्टू टोटल आईसोमस बनेगे बच्छो इसमें 4 और हमने जो चेंज किया है वह हम चेंज कर देते हैं बच्छो यह है सी अस्त्री और समझ रहेंगे कि किस तरही किसे हम नंबर आफ ओप्टिकल आईसोमस से निकाल लाए है ठीक है बच्छो आप बच्छो देखते हैं नेक्स एक्जामपल एक्जामपल नंबर सेवन और मैं इसको रफ करता हूं अभी ठीक है तब क्यों लिया है बच्छो हमने सी डेबर ओएच सी एच ओएच ओएच सी एच ओएच देबर ओएच ठीक है बच्छो इसको टार्टै रही कैसे ल कहते हैं ठीक है तो अगर आप बच्छो इस पर देखिए तो कायल से इंटे तो ठीक है टू है और सिमेट्रिकल है ठीक है टोटल स्टीडियो आइसोमर मिलेगा बच्छो कितना फोर्मूला है हमारे पास ठीक है ठीक है ठीक है इन थ्री में काउंट कौन से है बच्छो मीजो और दूसरा है रेस्मिक ठीक है तो रेस्मिक में क्या हुआ इनेंसियो मर्स होंगे बच्छों इनेंसियो मर्स ठीक है बच्छों तो थ्री आईसियो मर्स होंगे थ्री हमने पहले भी बनाये थे ठीक है बच्छों नेक्स एक्जाम पर देखते हैं नोट कर लिजे बच्चो नेक्स देखते हैं बच्चो एट और मैं लिख रहा हूं बच्चो एसे भी लिख सकता ही है कि ये सी एच ओ एच कितनी बार रिपीट हो रहा है बच्चो फोर टाइम्स और सी एच टू एच ठीक है काई सेंटर बच्चो आप दोड़ी है रहा है मिलें बच्चो आपको फोर पशों—2—3—4 न है बच्चो 4 किया थिम्मेट्रिकल है नहीं है रहा है अन्सिमेट्रिकल खेता है लिख पिछ टोटल स्ट्रीो आइसोमर ठीक है next एक्जामपर देखते हैं 9 तो बच्छे आप इसको देखिए यह center chiral है यह center chiral है n का value है बच्छो 2 और symmetrical है अब खैसे तो अभी n equals to 2 और symmetrical वाले case में total stereowise मिलेंगे बच्छो में 3 आप बच्छो हमने यहाँ पर लिखाए टोटल इस्टेरियो आईसोमर तो स्टेरियो का मतलब क्या है बच्छों G.I.P.L.S. O.I. तो अगर उसमें बच्छों गिवन गमपाउंड में जिवमेट्रिकल आईसोमर बनते हैं तो हम उसको भी सामिल कर लेते हैं टिक है अगर बच्छों इसमें अगर proximat नहीं है तो टोटल इस्टीडि़ ऑ इसमें क्या है बच्छों सिर्फ और सरिफ कौन से वाले हैं अप्टिकल वाले हैं तो इसमें भी बना सकते हैं तो आप देखो पहले जोमेटरिकल आईसमार बना लिजिए जोमेटरिकल में एक सिस होगा दूसरा कौन से होगा बच्चो दूसरा और ट्रांस होगा इस तरीके से और दूसरा ट्रांस तो हमने जी आई बना लिया है जब भी हमें उप्टिकल देखना है तो पहले हम जमेटरिकल बना लेते हैं अगर जमेटरिकल है तो ठीक है अब देखे बच्चो यह तो क्या है पुओएस है इसमें खूब सुर्प अगर अब POS है, तो compound क्या है, optically inactive, अब अच्छो इसमें POS तो नहीं है, तो यह क्या है, optically inactive, तो हर optically inactive compound का mirror image भी दुनिया में मिलता है, तो mirror image बनेगा, और mirror में image कैसी होगी बच्छो, कुछ ऐसी, तो mirror image में पता है, तो जो group आपको, अब वो plane है, उसको below बना दीजिए, जो below है उसको अब बना दीजिए, तो यह इसका mirror image हो गया, ठीक है, तो इस तरीके से बच्छो यह 3 isomers इसमें मिलें, 1, 2 और 3, ठीक है बच् तो example number 10 में हम क्या गड़ते हैं, हमने यहाँ पर group लगा दिये, कुछ अलग, एक तो बच्छो हमने CS3 रखा, मतलब में थाई लिख दिता हूँ, ठीक है, यह me, और दूसरे group को हमने बच्छो किया et, तो बच्छो n2 है, लेकिन आप यह symmetrical नहीं है, अब यह क्या है बच्छो, यह है unsymmetrical, ठीक है, आप symmetrical नहीं रहा है, क्या है बच्छो, यह unsymmetrical, तो आप बच्छो आप देख रहें कि total stereo isomer मिलेंगे, n2 वाले case में, वो हो जाएंगे 4, ठीक है, n2 unsymmetrical, total stereo isomer मिलेंगे बच्छो, 4, और formula आपको पता है, कि 2 power n वारा formula लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, त अब बच्छो यह, यह प्लेन आप सिमिट्री अभी यहाँ देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है बच्छो, अब प्लेन आप सिमिट्री यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है, तो आप प्लेन आप सिमिट्री यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, यह क्या है, ओप्ट कि दोनों हें सिस लेकिन ये वद आप्टिकल युक्त ह्ती ये वाला बहने wedग से इनंसियूमर्स कि हमने कायल सेंटर पर कन्फिग्रेशन को रिवर्स किया है यह अब अबस ब्लेन है यह बिलो प्लेन हे यह वाला मेथाईल में अगर कन्फिग्रेशन आर हो तो आप 그건 द्रेंडल इसमाइब बच्चो तो 4 है, all are optically active, all are optically active, ठीक है बच्चो बात समझ गए हमारी, ठीक है, तो इस तरीके से 4 isomus इसमें हम बनाते हैं, ठीक है बच्चो, next example, इसी में देखते हैं बच्चो, example number 11, ठीक है, और अब ही हम ने लिखा है है यहाँ पर, OH और BR, अभी भी कहानी बच्चो वही है, ठीक है, OH और BR unsymmetrical है, तो हम यहाँ पर बच्चो चेंज कर देते हैं, इनकी हमें बच्चो आगे भी जरूत पड़ेगी, OH, BR, और यह बच्चो, यह OH और यह BR, तरीके से, और यहाँ भी बच्चो हो जाएगा, OH और यह BR, UH हो गया, यह BR हो गया, ठीक है बच्चो, बात समझ गए, हम किस तरीके से, हम इसमें स्टीडियो आइसमर्स को लिख रहे हैं, ठीक है बच्चो, नेक्स एजामबल देखते हैं, तो बच्चो, नेक्स देखिए, एक्जामबल नमबर 12, ठीक है बच्चो, तो बच्चो देखिए, N3 है, सेंटर, यह सेंटर, यह सेंटर, यह सेंटर, च्रीक है, अगर आप मीजो की बात करें, जिसमें मीजो फोम बनेगे, और वो कहा है बच्चो, 2 पावर, N-1 by 2, जो की मिलेगा बच्चो, 2 पावर, 3-1 by 2, 3-1, 2, और 2 को 2 से डिवाइड किया, मिला है बच्चो, इसमें 2, ठीक है, पास समझ गए, तो 2, इसमें मीजो फोम है, और अगर आप बच्चो, अप्टिकल एक्ट्यू की बात करें, तो अप्टिकल एक्ट्यू है बच्चो, टोटल माइनस मीजो, तो टोटल है बच्चो, 4 और मीजो है 2, मिल गया बच्चो, हमें कितने 2, ठीक है, तो इसमें बच्चो अगर आप देखना चाहें, किसके 2 मीजो कौन से हैं, तो वो 2 मीजो कंपॉंड भी हम बना सकते हैं बच्च यह CS3, यह CS3, वो बच्चा, आपको प्लेन आप सिमेट्री रखनी है मीजो के लिए, तो वो बच्चो देखिए, यह प्लेन पास किया हमने इसको कट करते हुए, इसको बोलते हैं वो यह मीजो बन गया, आप दूसरा मीजो बनाना चाहें, तो दूसरा मीजो भी बना सकते ह हम, आपको क्या डबना है, प्लेन आप सिमेट्री रखनी है, तो बच्चो यह CS3, यह CS3, यह H और BR, तो बच्चो हमें इस H और BR को चेंज कर दे, यहां लिकूं BR, यहां पर लिकूं मैं H, ठीक है, तो इससे क्या है बच्चो यह PUS है, यह मीजो हो गया, यह इसके दो मीजो compound है, ठीक है बच्चो, next example देखते है, example number 13, इसमें भी हमें total number of isomers निकाल ले है बच्चो, देखिए, घ्यान दीचे इस compound को, बच्चो यह compound, मैं देख रहे हैं कि CS3 है, CL है, फिर बच्चो यह CS3 है, CS3 और फिर यह CL आगे इस तरीके से, बच्चो देख रहे हैं कि यहां से compound symmetrical है, क्योंकि बच्चो इसके terminal सेम है, ठीक है, terminal का C2S5 और C2S5, तो पहले बच्चो terminal देख लेने हैं, ठीक है, तो terminal अगर एक जैसे है, तो फिर symmetry के लिए विचार करने ने चाहिए, कि यह symmetrical हो सकता है, देखिए, यह अपना image यहां बनाया, स्क्लोरी ने अपना image बनाया, औ यह सी यह 3 ने image अपना यहां पर बनाया, ठीक है, स्क्लोरी ने चाहिए, ठीक है, और एन की बात करते हैं, यह 1, 2, बच्चो 3, 4, 5, 6, बच्चो एन की value 6 है, ठीक है, और compound के है बच्चो symmetrical है, तो टोटल stereo isomer, इस के से बच्चो टोटल stereo isomer ही, optical isomer ही ही है, और वो मिलेंगे ब 2 power 6 minus 1, plus 2 power 6 by 2 minus 1, मिलें बच्चो 2 power 5, और प्लस, बच्चो इसको divide करेंगे, ठीक है, 3, और 3 minus 1, मिलें बच्चो 2 power 2, ठीक है, इस तरीके से हम बच्चो इसमें total stereo isomer निकाल सकते हैं, ठीक है बच्चो, अब बच्चो यहां पर देगे, इसमें double bone भी है, डबल bone के अराउंड geometrical isomer बन सकते हैं, और यह बच्चो क्या है, stereo center है, इसके around भी बच्चो हम RS देख सकते हैं, तो टोटल बच्चो मिलेंगे इसमें, unsymmetrical है, n की value 2, unsymmetrical, और total stereo isomer, बच्चो इहां पर टोटल stereo बोलेंगे, विए geometrical भी है, साथ में बच्चो optical भी है, तो 2 power n के इसाब से बच्च n काउंट करेंगे, बच्चो इहां पर, ठीक है, जिसके around geometrical isomer मिलेंगे, ठीक है, तो double bond एक stereo site है, और chiral center एक stereo site है, तो total stereo site है, बच्चो इसमें 2, ठीक है, बच्चो इसमें देखिए, जिस double bond के around geometrical isomer सम बना सकते हैं, बच्चो और बच्चो यह central chiral है, तो इसकी के जैसा ही बच्चो, n value 2 है, और total stereo isomer मिलेंगे, बच्चो, इसमें भी 4, ठीक है, अब 4 में देखिए, ऐसे system इसमें और इसमें एक ही जैसा है, बच्चो, इसमें जो 4 isomers है, बच्चो, कौन कोल से हो सकते हैं, उसको देखिए, बच्चो की double bond है, double bond पर EZ system से हम EZ हो सकता है, और जो ब 4 possibilities हैं, उसको देखिए, बच्चो, ठीक है, एक बार बच्चो, काईरल सेंटर पर R configuration, और इस पर double bond पर मानगे, E हो गया, ये, ठीक है, तो बच्चो हमने इसका mirror image बनाया, तो mirror image में R का S देखिएगा, लेकिन E वाला change नहीं होगा, ठीक है, अब एक बार बच्चो क्या है, यहां पर S हो जाए, ठीक है, और ये बच्चो क्या है, Z हो जाए, आपने इसका mirror image बनाया, तो S की mirror image में R, और Z का बच्चो क्या है, Z ही रहेगा, ठीक है, तो इस तरीके से आपको 4 isomers मिलते हैं, 1, 2, 3, 4, तो बच्चो मिरर में E का E ही रहेगा, Z का Z ही रहेगा, R का S होता है, या S होगा, तो R हो जाएगा, ठीक है बच्चो इस तरीके से 4 isomers मिलते हैं, बच्चो सेम एक्जामपल है, आपका example number 17, तो आप बच्चो इसमें बात करें, यह double bond है, EZ हो सकता है, बच्चो यह chiral center है, इसमें R या S configuration हो सकता है, बच्चो N है 2, और total stereo isomers की बात करें ब बच्चो इसमें केस है, बच्चो इहां पर भी, ठीक है, बच्चो आप इसमें देखिए, यह chiral center, यह chiral center, ठीक बच्चो यह chiral center है, यह double bond 6 member ring के अंदर है, तो हम इसको stereo side count नहीं करेंगे, बच्चो इहां पर है N3, और देखने में molecule unsymmetrical लग रहा है, तो टोटल stereo isomers मिलें बच्चो इसको देखिए, बच्चो इसको देखिए, बच्चो इसको इसको देखिए, बच्चो इसको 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 बना सकते हैं, बच्चो इसको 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 इ और molecule symmetrical नहीं है ठीक है बच्छो एन है 2 और molecule कैसा है अन सिमेट्रिकल तो टोटल स्टिडियो वाईसमर बच्छो मिलेंगे 2 पावर 2 ठीक है यहाँ पर इमेज बनना है ठीक है तो बच्छो 1 2 3 4 बच्छो एन का वैल्यू है 4 और molecule कैसा है सिमेट्रिकल तो टोटल स्टिडियो वाईसमर अगर आप देखे बच्छो यह वाला फर्मल रजाए रहे बच्छो टू पावर एन माइनस वन प्लस टू पावर एन बाई 2 माइनस 1 बच्छो रखे तो 2 पावर एन माइनस 1 एन क्या बच्छो 4 एन माइनस 1 करेंगे ठीक है तो मिलेगा बच्छो आपको 3 प्लस अट एन बाई 2 निकालने बच्छो एन बाई 2 क्या होगा इसका 2 तो 2 माइनस 1 बच्छो आगया 2 ठीक है तो 2 पावर 3 8 प्लस 2 10 ठीक है बच्छो यह टेन आगे बच्चो आप यहाँ पर देगे इस एक्जाम्पल में तो डबल बॉन फाइब में में रिंग के अंदर का डबल बॉन में जोमेट्रिकल आईसोमर्स नहीं बनते हैं ठीक है बच्चो यह बच्चो अब इस डबर बोन करण जोमेट्रिकल आईसोमर्स तो नहीं बनेगे लेकिन इस पर बनेगा बच्चो एन है 3 जो हो जाएंगे बच्चो एट थी तो बच्चो हमने कैल्कुलेट किये नंबर ऑफ स्टीरियो आईसोमर्स बच्चो अप्टिकल आईसोमर्स जो में नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं ऑप्टिकल एक्तिवटी इन अपसेंस आफ कैरल सेंटर बच्चो कुछ ऐसे कंपॉंड भी है जिनमें काईयरान सेंटर नहीं होता है फिर भी वो सब्सक्राइब टेंग ऊप्टिकल आप्टिकली एक्टिव होते हैं ठीक बच्तो ने से पहला केस अल इन्स वाला ड केस कंसीडर करते हैं बच्छों अलिस में जिसमें डबल double bond even है वो एक ऐसा एलीन जिसमें double bond odd है ठीक है बच्चों तो हम पहला case देखते हैं इस तरीके का यह वाला case तो बच्चों जिसमें हमने double bond लिए है two double bond है ठीक है two double bond जो की है किया बच्चों even ठीक है और टर्मिनल बच्चों differently substituted है a b a और b इस तरीके से दूसरा case बच्चों हमने इसी में ले रहे हैं double bond even ही है लेकिन टर्मिनल में substituted बच्चों सेम आगे a a या a और b इस तरीके से ठीक है और even double bond वाला case भी ले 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 हैं बच्चों even के बाद और double bond वाला case भी ले ले लेते हैं बच्चों इस तरीके से a b और a b यह वाला case आगया बच्चों जिसमें हमारे पास बच्चों 3 double bond जो की बच्चों क्या है और ठीक है तो बच्चों हमने आपको याद होगा geometrical isomerism में कुछ चीजें आपको बताई थी कुछ पॉइंट देख सकते हो आप बच्चों अगर double bond even है तो बच्चों क्या horizontal और vertical ठीक है इस तरीके से क्या बच्चों horizontal और vertical ठीक है अब चाहे टर्मिनल कैसे भी हो तो यहां पर बच्चों इसमें बात करें जब double bond even है ठीक है और terminal पर different substituent है तो बच्चों ऐसे case में optical isomerism होगी और यहां पर बच्चों geometrical isomerism का कोई chance नहीं होता क्योंकि हमने देखा था कि geometrical isomerism होने के लिए plane जो है same plane पर double bond है उससे bonded atom भी same plane पर होने चाहिए तो bonded atom अगर same plane पर है तो हम उसका 600 trans मना सकते थे ठीक है अब बच्चों इसमें बात करें तो geometrical का तो कोई chance नहीं था यहां पर optical भी नहीं होगा ठीक है क्या है कि यह जो terminal है यह जो carbon है बच्चो sp to carbon है जिससे जुड़े होगा substitute है वो कैसे होने चाहिए different होने चाहिए ठीक है तो बच्चों point यह लिखते हैं कि aliens of the type C double one C double one C A B A B या इस तरीके का A B D E shows optical optical isomagism ठीक है तो इस टाइप का जो aliens है जिसमें optical isomagism देखने को मिलती है ठीक है तो बच्चों in general हम बात करें इन जनरल हम बात करें टर्मिनल्स टर्मिनल्स बात करें देखने को मिलेगी और उनके टर्मिनल्स बच्चों क्या है डिफरेंट्री सबसेट्टूटे होते हैं होने चाहिए ठीक है तो बच्चों देखते हैं के बच्चों इस case को तो हम खतामी कर देते हैं क्योंकि odd double bond है तो आप बच्चों इसको देखिए ठीक है तो one two three odd double bond और ये plane बच्चों क्या है इस double bond का प्लेन बच्चों क्या सेम है तो सेम प्लेन में होने की विज़े से हम क्या करते हैं बच्चों इसमें सिस और ट्रांस देखते हैं यह बच्चों क्या है यह ट्रांस वाला स्ट्रक्चर है ठीक है और इसमें देखी बच्चों यह इसका क्या है अगर हम इसको यहां पर लगा द तो प्लेन आफ सिमेट्री होने की वज़े से इसमें हम बच्चों ऑप्टिकल आइसोमेर्स्म नहीं देखते हैं और ऐसे भी देखेंगे तब बच्चों और हम इसको ऐसे कट करें तो यह वाला और यह वाला कि प्लेन आफ सिमेट्री देखने को मिलती है बच्चों और बच्चों अगर हम इसको ऐसे देखें, इसका हम यह structure बनादें तो बच्चों इसमें देखिए तो अगर आप ये trans वाला है तो trans में आप इसमें देखिए तो यहाँ से center से symmetry देख रही है ये वाला point और ये point बच्चों same है same color के और ये point और ये point बच्चों क्या है same color के फिक है इसके बढ़े अब center में भी symmetry है और अब अब इसको ऐसे कट करेंगे इस तरीके से ठीक है तो ये portion आधा-धा कट जाएगा ठीक है ये वाला part आधा-धा कट जाएगा तो अपना symmetric arrangement बनाएगा इसमें बच्छो plane और center दोनों ही symmetry देखनों की मिलती है इसकी वज़े से इसमें बच्छो क्या है हम optical isomirism नहीं दे different plane है और substitute भी क्या है बच्छो different है अब इसमें plane आप symmetry देखने को नहीं मिलती है अगर आप इसको ऐसे कट करें बच्छो ध्यान दीजी अगर हम इसको ऐसे कट करते हैं तो ये white और ये orange इसकी image बच्छो क्या है अलग बन नहीं है बात समझ रहें ये क्या है different है ये image नहीं ब इसे ले कर आते हैं इस तरीके से यहां से देख रहें तो इसकी बच्छो image क्या different है ठीक है तो plane आप symmetry बच्छो यहां पर नहीं है तो प्यूएस बच्छो की बात करें तो इसमे plane नहीं है ठीक है और ना ही center है अगर आप इसमें center से देखेंगे मालिए ये बीच वाला कारव direction में सेमेटम नहीं है या इधर गए तो यह orange मिला तो इसके opposite direction में दूसरा orange वाला नहीं है क्या कि plane ही different है तो इसमें plane आप symmetry देखने को नहीं मिलती ना ही center आप symmetry देखने को मिलती है तो बच्छो इसमें क्या है ना तो POS है ना ही COS है इसकी विज़े से इस तरीके का compound optically active हो बच्छो अब इसमें भी अगर टर्मिनल सभी सभी different हो जाया बच्छो तो भी को दिकत नहीं है यह AB हो गया यह D और E हो गया यह भी क्या है optically active है ठीक है बच्छो इसमें देखिए अगर टर्मिनल सेम हो गया तो सेम टर्मिनल पर बच्छो ऑप्टिकल आईसोमेरिज्म नह बच्छो देखिए इसमें हमने टर्मिनल सेम लिये हुए है तो इस SP to carbon से attach दोनों ही atom क्या बच्छो सेम है तो सेम atom होने पर बच्छो देखिए अगर हम इसको ऐसे कट करते हैं यहां से इसे कट करते हैं इस तरीके से पास कर रहा है इसको तो सेम atom होने पर यह और यह अपनी image बना लेते हैं तो इसमें बच्छो प्लेन आप सिमेट्री आजाती है इसमें बच्चों क्या है आदा उपर आदा नीचे प्लेन आफ सिमिट्री रहेगी यह आदा उपर आदा नीचे इसकी प्लेन आफ सिमिट्री रहेगी इस तरीके से ऐसे ठीक है यह पूरा इटम आ गया बात समझ लें इसमें बच्चों प्लेन आफ सिमिट्री आने के विज़ प्लेन आप्सिमिट्री देखने को मिलती है, सीवेस तो नहीं होता, और ऐसे वज़े से ये कंपोन क्या है, आप्टिकली इनक्टिव होता है, तो बच्चों में चीज आपको ये ध्यान रगनी है, कि ऐसे हैं लिंस, जिसमें इवें डबर बॉन्ड है, ठीक है, और टर्मिनल्स में डिफरेंट सब्सिट्वेंट फ्रिजेंट है, ऐसे हैं लिंस आप्टिकली एक्टिव होते हैं, ठीक है, में बात ये है बच्चों, ठीक है, ठीक है, तो चोई एक्जामपल देख लेते हैं इसमें, जैसे हमने लिखा है बच्चों, CHCL, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, CHCL, इसके बात करें, तो बच्चों ये अप्टिकली एक्टिव है, अप्टिकली एक्टिव है, कायल सेंटर नहीं है, बच्चों ये भी क्या है, अप्टिकली एक्टिव है, अगर हम बच्चों ऐसे रिखते है, CL, CL, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, और CH, CH3, तो बच्चों क्या है, ये है, अप्टिकली एक्टिव, ठीक है, तो इस तरीके से हमें इसमें चेक कर लएना है, ठीक है, बच्चों ऐसे आजाए, CS3, CH, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, और CH, CS3, बच्चों ये क्या है, अप्टिकली इनेक्टिव, तो कि ये होरिजेंटल, वर्टिकल, तो एलिन्स के बाद, इस स्पाइरो कंपॉंड्स में देखते हैं, जैसे जिमेटिकल देखा था उसमें, तो वही सेम केस है बच्चों, अप्टिकल में भी, जैसे हमने एलिन्स में देगा, उसी तरीके से, तो ऐसे एलिन्स, यहाँ पर बच्चों क्या डबर बॉन्ट की जगें हम रिंग लगा देते हैं, वही केस बनता है यहाँ पर, बच्चों यह होरिजेंटल, वर्टिकल और होरिजेंटल, बच्चों यह क्या है, सेम प्लेन पर आ गए, इसमें प्युएस वगरा देखने को मिल जाएगी बच्चों आपको, यह क्या है, आप्टिकल आईसोमर की बात करें, तो आप्टिकल आईसोमेरिजम नहीं होती है आपर, ऐसे केस बच्चों क्या देखते हैं, जो विट्रिकल आईसोमेरिजम, ठीक है, और बले ही A, B रहें, या यह B और A इस तरीके से रहें, ठीक है, तो स्पाइरो कंपॉंड्स, बच्चों, having orderings, do not sow आप्टिकल आईसोमेरिजम, अब बच्चों, इवन की बात करें, यह A, B, और बच्चों क्या है, यह A, B, आप्टिकल आईसोमेरिजम देखने को मिलती है, जी आई देखने को नहीं मिलती है, ठीक है, अगर आप बच्चों स्कुर्ण से लिख रहें हैं, A, B, D और E, इस तरीके से बच्चों, यहाँ पर भी बच्चों क्या मिलेगी, आप्टिकल आईसोमेरिजम देखने को मिलेगी, A, A, D, E, अब अच्चों आईसोमेरिजम नहीं होगी यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि इसके दोनों ही सबसिट्युमेंट क्या है, टमियंस पर जो सबसिट्युमेंट है, वो सेम हो गया है, ठीक है, स्पिरों आईसोमेरिजम आईसोमेरिजम, ठीक है, ठीक है, तो बात देए, कि टर्मिनल्स पर डिफरेंट सबसिट्युमेंट प्रिजेंट होने चाहिए, ठीक है बच्चों, एक्जामफल देखते हैं, ठीक, जनरल आईडिया हमें बच्चों जरूरी है इन चीज़ों का बस, ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर ऑप्टिकल आईसोमेरिजम देखने को मिलेगी, बच्चों इस केस में भी ऑप्टिकल आईसोमेरिजम देखने को मिलेगी, अब्टिकल एक्ट्व है, अब्टिकल आईसोमेरिजम देखने को मिलेगी, ठीक है, जहाँ पर ऑप्टिकल आईसोमेरिजम बनना है, बच्चों यह कंपोन किया, अब्टिकल एक्ट्व है, अब्टिकल एक्ट्व, ठीक है बच्चों, तो बात समझ गए, तो इस तरीके समय ने देखा, एलिन्स और इस्पारेंस वाला केस, नेक्स केस देखते हैं बच्चों, नोट के लीजिस को, तो नेक्स केस देखते हैं बच्चों, बाइफिनाइल्स वाला, नमर थी, बाइफिनाइल्स, तो बाइफिनाइल्स क्या बच्चों मसलब, इसमें दो फिनाइल रिंग आपस में जोड़ी हुई हैं इस तरीके से, इसको हम बलते हैं बच्चों बाइफिनाइल, तो बाइफिनाइल में बच्चों, अप्डिकल आईसो मेरिज्म देखने को मिलती है, गया कंडिसर ने उससी सको देखते हैं, तो बच्चों ऐसे देखिये, यह बाइफिनाइल है, ठीक है, जिसमें हमने दो बेंजन जोड़ा हुआ है, ठीक है, बाइफिनाइल देखे लेएं बच्चों, पलेनर है, पलेनर है, इस तरीके से देखो, अब बच्चों द्यान से, यह, ऐसे देखिए, दो बेंजिन को हमने आपस में जोड़ा हुआ है, ठीक है, अब बच्चों देखिए, हमने क्या गिया, यह इसके और्थो ग्रूप है, और्थो पोजिशन पर हमने थोड़े से बड़े ग्रूप लगा दिया, अभी सभी क्या है यह बच्चों हाइड्रोजन है, ठीक है, ठीक है, अब बच्चों क्या लार्ज ग्रूप जब आते हैं, तो इनके बीच में होता है रिपल्सन जगड़ा, क्योंकि बड़े बड़े ग्रूप आगे, हाइड्रोजन तो बच्चों छोटा ग्रूप था, तो जब बच्चों ब रिपल्सन को कम करने के लिए एक रिंग आउट आउट आउप प्लेन चले आती है कुछ ऐसे देखिए इस तरीके से अब इसकी और इसकी दूरी क्या है बढ़ गई ठीक है अभी क्या थे यह नस्दीक थे ठीक है तो नस्दीक थे रिपल्सन की वज़े से क्या हुआ यह चले के दूर इसको बोलते याऊट आउट आओ प्ले चले आते हैं तो देख होए एक बढ़ आप प्लेन जाने यह different है तो इसमें बच्चो plane of symmetry नहीं आती तो और सेंटर तो कारेल नहीं है बच्चो इसमें क्या plane of symmetry नहीं आती जिसकी वज़े से ऐसे जो की और्थो पर differently substituted हैं, optically active होते हैं ठीक है बच्चो और्थो पर ही हम देख रहे हैं इस चीज को ठीक है बात समझ रहे हैं अगर बच्चो हमने यहाँ पर same group लगा दिये होते हैं ठीक है जैसे यह दोनों green दोनों green है तो अब बच्चो यह optically active नहीं होगा अब inactive हो जाएगा यह green और green अपनी image बना लेगा ठीक है और यह plane नहा से पास होता होगा चला जाएगा तो यह तो plane में ही cut होता चला जा रहा है लेकिन यह भी अपनी image बना रहा है तो क्या है बच्चो इसमें plane of symmetry हा जा रही है ठीक है तो बात यह है क्या है बात कि aliens जो बैफिनाइल हैं इसमें optical isomerism देखनों को मिलती है condition यह है कि इसके ortho पर different substitute present होने चाहिए ठीक है बच्चों तो point हम लिखते हैं और्थो dye-substituted by finance are optically active ठीक है तो dye-substituted मतलब कि आप चो different substituents होने चाहिए different substituents तो देखे कुछ ऐसा बच्चों यह ए यह बी और यह ए और यह बी इस तरीके के यह आप इसको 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 एसे लिकलें है लिए ई-ई-बी बी यह कुछ ऐसे A, B, D, E पुछ इस तरीके से तो बच्चे सभी कैसे भी क्या है यह वाले कंद जीसिन में यह है Optically Active पुछ इसे नहीं होने चाहिए तो A, A, B, D कुछ ऐसे नहीं होने चाहिए यह क्या हो जाएंगे बच्चों Optically Inactive तो बच्चों जब भी बाइक फिलर्ज का केस आपके सामने आजाए तो इस तरीके का सिस्टम आपको देखना है ठीक है पर इक्जाम्पल अगर आप देखें बच्चों जैसे ग्रुप लिए हमने बच्चों SO3H CS3 SO3H CS3 यह बच्चों क्या है Optically Active है ठीक है यह बच्चों क्या है दूसरा एक्जाम्पल देखते हैं बच्चों NO2 NO2 CS3 यह बच्चों CHO ठीक है तो बच्चों यह क्या है Optically Inactive क्योंकि यहां पर बच्चों क्या है सेम गुरुप आगे ठीक है Alkylidine Cyclo Alkane ठीक है तो इसमें ring है और double bone भी है कुछ ऐसा case Double bone और इस तरीकी का तो इसमें क्या है अगर आप देखेंगे इनके भी plane डिफरेंट है यह horizontal और vertical तो रिंग और double bone क्या है डिफरेंट प्लेन पर है इस तरीके से जैसे हमने बच्चों इस वाले case में देखा था horizontal और vertical तो दो double bone हूं या दो ring हूं यह horizontal और vertical different plane पर है condition वैसे ही है कि substituent बच्चों क्या है terminals पर different होने चाहिए AB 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 इस तरीके से और यहां भी भाई है इसके terminals बच्चों क्या है AB AB या सारे के सारे अलग हूं AB D और E यहां पर बच्चों यहां पर भी यहां पर भी पर सेम टर्मिनल आ गए जैसे बी और डी तो ऐसे case में बच्चों क्या हो जाएगा यह आप्टिकली इनक्टिव हो जाएगा ठीक है जो कहानी हमने एलीन्स में देखी और स्पाइरो कंपॉर्स में देखी वही कहानी बच्चों अलकेलीडीन साइकलो अलकेंस में भी है ठीक है तो बच्चों देखिए H CS3 111 HCS3 बच्च यह क्या है Optically Active ठीक है CL BR CL BR यह क्या होगा बच्चों Optically Active इस तरीक एक कंपाउंड H C2H5 क्लोरीन क्लोरीन बच्चों यह क्या है Optically Active बच्चों अब अब नाइट्रोजन डबबब बबंद है और लोन प्यर को हम डिफरेंट ग्रूप की तरीके से डीड करते हैं तो बच्चों यह केस है तो बचो double bond और रिंग ठीक है तो double bond से attached group को देखिए और बचvan टर्मिनल में ring है इस से attached group को देखिए ये plane इन group का या atom का plane और in atom यो group का plane बच्छो के different है तो बच्चो ये दिख रहे हैं आपको horizontal plane में और ये दिख रहे हैं बच्छो वर्टिकल प्लेन में तो प्लेन डिफ्रेंट होने की वज़े से इनमें बच्चों हमें आप्टिकल आईसो मेरिज्म देखने को मिलती है बात समझ गए ठीक है अगर बच्चों हमने इनको same कर दिया ठीक है अगर ये दूग गुरूप same हो जाते तो सेम होने की वज़े से बच्चो अब इसमें देखिए ध्यान दीजे अब जब हम इसको ऐसे कट करते न यह प्लेन हम क्या है ऐसा होरिजन्टल प्लेन लगा रहे तो यह बच्चो यह सब कटता हुआ चला जाएगा तो यह सब अपनी इमेज बनाते चले जाएगे तो ऐसे क इसमें गिवन कंपॉंड। ओप्टिकेली एक्टी हुता है तो बच्चो हमने आइस्ओ मेरिज में कुछ सपेसल केसिस देखे जहां पर कायलस में नहीं है फिर भी commercial क्या है अब्टिकेली एक्टीकल आइक्टीकेक्डविश्स हो ऐसा जरूरी नहीं है ऐसे शेंडे-पर spiro compound, biphenyls, alkylidine, cycloalkanes, ठीक है बच्चो?